Hello this is Aditya Joshi और मुझे एक वीडियो में एक बच्चे ने कमेंट किया था कि भैया Depression और anxiety पे वीडियो बनाओ, तो ये वीडियो उसी के ऊपर होने वाली है। अब हँसी मजाक की बात अलग रखते हुए मैं तुम्हें कुछ स्टेटिस्टिक्स दिखाता हूँ, मैंने यहाँ खोल रखी है और ऐसे वैसे भी नहीं है कि मैंने कहीं से भी उठा ली हो, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा स्टेटिस्टिक्स प्रेजेंट की गई है। तो 2022 पे बेस्ड थी ये। तो यहाँ लिखा है narrowing the focus down to India, सिर्फ इंडिया की बात करें अगर तो about 56 million Indian suffer from depression, 38 million suffer from some kind of anxiety disorder. एक साल में 56 मिलियन इंडियंस को Depression है, ठीक है। 2022 में ही बात करें तो 56 मिलियन जो यहाँ लिखा गया है, असल में 56 को 57 मिलियन ही मान लो यार, 56 मिलियन के आगे 0.67 भी लगा हुआ है। तो इतने सारे लोग Depression के थ्रू जाते रहते हैं और इसमें मोस्ट सिवियर अगर देखा जाए तो यहाँ लिखा है 15 टू 24 इयर्स ओल्ड। तो मतलब कितनी बड़ी बात है, तुम सोचो 15 से 24 साल के बच्चों के मन में ऐसा क्या चल रहा है। 15 से 24 साल जो youth होती है, जो बैकबोन होती है कंट्री की, वो क्या फील कर रही है, किसी को कोई मतलब ही नहीं उस चीज़ से। जब आप 15 से 24 साल की उम्र में होते हो तो दो चीज़ें होती है, एक होता है मेंटली देखा जाता है ना, और बायोलॉजिकली देखा जाता है, और एक होता है इकोनॉमिकली देखा जाए, जो कंट्री अपने जीडीपी और ग्रोथ और उस हिसाब से देखती है। तो यार वो चीज़ एक बार के लिए साइड भी रखो तो बायोलॉजिकली जब आप 22 से 24 की एज में आते हो तो आप स्ट्रॉन्गेस्ट होते हो, मतलब एक प्राइम में आ जाते हो आप एक तरीके से अपनी बॉडी की, अपनी फिजिकल कैपेबिलिटीज़ के। और अगर तभी आप Depression के थ्रू जा रहे हो या आप एक ऐसे समय से गुजर रहे हो जहां आपको लग रहा है यार मैं एक गड्ढे में फंसा हुआ हूं और मैं यहाँ से बाहर नहीं जा पा रहा हूँ, तो कितनी बड़ी बात है, लोग इसे समझ नहीं पाते हैं। और आज की डेट पे दिक्कत ही है यार, अगर मैं बोल दूं अपने घर वालों को आज कि I think I am depressed, तो वो कहेंगे और चलाओ फ़ोन, कहें कुछ नहीं होता Depression वगैरह, ये उम्र है कोई डिप्रेस्ड होने की। अब लोग समझना नहीं चाहते क्योंकि भारत जैसी डेवलपिंग कंट्री में Depression का टॉपिक स्टिल एक टैबू है, एक ऐसी चीज़ है जिसको खुलेआम बातचीत नहीं करनी चाहिए ना, लोग ऑफेंड हो जाएंगे। तो स्टेटिस्टिक्स तो हमने देख ही ली क्या क्या है, ईटिंग डिसऑर्डर्स है, anxiety है, stress है, ये सब है इंडिया के बच्चों में। अब पता है दिक्कत क्या है, लोग कहते हैं कुछ नहीं होता, तुम पुश थ्रू करो। इनफैक्ट मैं भी काफ़ी समय तक अपने आप को ये कहता था पुश थ्रू पुश थ्रू, लेकिन कभी कभार देखो एक रियलिटी है जो आपको समझनी पड़ेगी कि कुछ चीज़ें होती हैं जो हर किसी की कैपेबिलिटी की नहीं होती। और ये मैं सरकाज़म के तरीके से नहीं कह रहा हूँ, ये मैं गलत तरीके से नहीं कह रहा हूँ। यार एक बात बताओ, सपोज़ मुझे बहुत अच्छा तैरना आता है और एक दोस्त है मेरा, उसको बिल्कुल तैरना नहीं आता है, ठीक है। अब मैं यहाँ गंगा में तैरने जा रहा हूँ और मैं ब्रिज से कूद के तैर के पार कर ले रहा हूँ। मैं उसको कहता हूँ तू भी करना, हो जाएगा हो जाएगा। वो कह रहा है नहीं यार मुझसे नहीं हो पाएगा। एंड लॉजिकली देखे तो उससे नहीं हो पाएगा यार, उसे तैरना कहाँ आता है, डूब जाएगा। पर मैं उसे पुश कर रहा हूँ, तू कर सकता है, तू कर सकता है, डर क्यों रहा है यार, बहुत ईजी है, बहुत ईजी यार, कुछ भी नहीं है, तू कर सकता है, कूद, तू कूद, तू एक बार ट्राई तो कर।
अब मेरे लिए टफ नहीं है, मेरे लिए ईजी है क्योंकि मुझे तैरना आता है। मैंने एकदम पार कर ली, मेरे लिए ईजी था, मैं तैर के पार हो गया। जब वो कूदा उसके साथ क्या होगा? क्या मैं बचाने आ जाऊंगा? क्या मैं बचा पाऊंगा? तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो पुश थ्रू वाला कॉन्सेप्ट लोग चलाते हैं ना कि यार पुश कर लो, कुछ नहीं होता, एक ही तो गड्ढा से पार कर लोगे, है ना, पुश थ्रू, मजे में, हार मत मानो। बात विल पावर की अकेले की नहीं होती है, बात कैपेबिलिटीज़ की भी होती है। कभी कभार आप एक इम्पॉसिबल टास्क को फेस कर रहे होते हो, जिसमें मैं ये नहीं कह रहा कि आपकी कैपेबिलिटी नहीं है, कि आपकी औकात नहीं है उसे पार करने की, लेकिन इस समय आप ऑप्टिमम लेवल पे नहीं हो उसको हैंडल करने के, उसको फेस करने के, मैं ये कहना चाह रहा हूँ। अब बहुत सारे टाइप के लोग होते हैं ना, ज़रूरी थोड़ी है कि हर कोई एक ही टाइप के पिन पॉइंट लेजर्ड तरीके में अच्छा हो। यार अगर मैं फुटबॉल खेलने में अच्छा हूँ तो ज़रूरी है मेरे सारे दोस्त फुटबॉल खेलने में अच्छे हो? क्या पता कोई बैडमिंटन अच्छा खेलता हो, क्या पता कोई क्रिकेट अच्छा खेलता हो, तो हर किसी को फुटबॉल में घुसा दोगे क्या? अब ये एग्जाम्पल सुनने में बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन रियल लाइफ में लोग इसे समझना ही नहीं चाहते हैं। अब पेरेंट्स के मन में क्या होता है, देखो बहुत सारे बच्चों से बातचीत करी मैंने, और <coughs> बातचीत की भी बात ना करूँ तो मैंने खुद भी ये एक्स देखा है यार, मैंने खुद भी फील किया है कि पेरेंट्स की अनफुलफिल्ड डिज़ायर जो होते हैं ना, पेरेंट्स जो बनना चाहते थे, पेरेंट्स के मन में जो महत्वाकांक्षाएं होती है, पेरेंट्स के मन में जो एक ख्वाब होता है कि यार ऐसी लाइफ होनी चाहिए थी कि मैं ये बन सकता था लेकिन नहीं बन पाया, वो बच्चों पे थोपने लगते हैं। अब क्या होता है, उनको लगता है कि बच्चा कर सकता है तो इसलिए वो पुश करते हैं बच्चे को, और बच्चा जब अननेसेसरी स्टैंडर्ड्स को मैच करने की कोशिश करता है ना, वो अननेसेसरी अननेसेसरी स्टैंडर्ड जो पेरेंट्स तो थोपते ही हैं, ये रिलेटिव भी थोपने लगते हैं। और शर्मा जी के लड़के को देखो कितना आगे निकल रहे हैं, अरे तो मैं क्या करूं, वो आगे निकल रहा है तो मेरी गलती है क्या? अरे मेरी भला से वो और आगे निकले, मुझे कोई मतलब नहीं बनता वो आगे निकल रहा है कि नहीं निकल रहा है। मुझे इस बात से मतलब बनता है कि आप मेरे को उससे कंपेयर क्यों कर रहे हो। देखो अगर पिछले दो महीने में वो मेरे से आगे निकल गया तो अच्छी बात है, इसका मतलब ये थोड़ी है कि नेक्स्ट फाइव ईयर्स में वो आगे रहेगा। ग्रोथ सबकी अलग-अलग होती है, ग्राफ सबके अलग-अलग होते हैं। अगर वो पहले के दो जंप तेज मार पाया तो ज़रूरी नहीं आगे की आठ जंप भी तेज मारेगा और दसवीं जंप में वो वहाँ होगा जहाँ मैं पहुँच सकता हूँ। अगर मैंने नौ जंप नहीं लगाई तो इसका मतलब ये है कि मैं दसवीं नहीं लगा पाऊंगा। यार अगर आप किसी का सक्सेस मेजर कर रहे हो तो पहली बात तो आप किस स्केल से मेजर कर रहे हो, आप किस जॉनर में मेजर कर रहे हो, आप किस फील्ड में मेजर कर रहे हो, और अगर आप कर भी रहे हो तो इसको डीमोटिवेट करने की क्या ज़रूरत है। मुझे ये समझ नहीं आता कि जब बच्चों को कंपेयर किया जाता है तो क्यों किया जाता है।
यार हर एक बच्चा अलग होता है, ऐसा बहुत लोगों ने कहा अलग नहीं होता, तुम स्पेशल नहीं हो, तुम ये नहीं हो, तुम वो नहीं हो। सही बात है, मोटिवेट करने के लिए बोलना चाहिए तुम स्पेशल नहीं हो, तुम्हें स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं मिल सकती और तुम्हें रियल वर्ल्ड सिनेरियो में अगर सर्वाइव करना है तो दूसरों को पिछाड़ना पड़ेगा। लेकिन इसके साथ ये भी तो समझो कि दूसरों को हराना है हराओ, लेकिन उस फील्ड में हराओ ना जिसमें तुम एक्चुअली अच्छे हो। पहले क्या होता था, अब हमारे पेरेंट्स के साथ क्या था, उनकी जनरेशन में ना सेटलमेंट चाहते थे, वो सिक्योरिटी चाहते थे लाइफ में, क्योंकि उस समय वही चल रहा था यार, जॉब्स इतनी कम थी कि लोगों को अगर सिक्योरिटी नहीं मिलती, स्टेबिलिटी नहीं मिलती, एक सेटल डाउन जॉब नहीं मिलती जो एक स्टेबल इनकम सोर्स दे देती, तो लाइफ में सक्सेस नहीं कहलाती उनकी लाइफ। तो उन्होंने वही देखा है। तो आज की डेट में जब स्टार्टअप्स जैसी चीज़ें चालू होती है, नई नई फील्ड में बच्चे जाना चाहते हैं, तो पेरेंट्स कतराते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है डॉक्टर बनाओ या इंजीनियर बनाओ, क्योंकि यही दो फील्ड उन्हें पता थी और इन्हीं फील्ड्स में उन्होंने देखा है अपने साथ के लोगों को एक्सेल करते हुए। तो इसलिए डॉक्टर या इंजीनियर बनाने को बच्चे को बोल देते हैं। और जब बच्चा मेंटालिटी रखता है एक सीए बनने की, लेकिन घुसा उसे देते हैं मेडिकल फील्ड में, तो नो डाउट वो स्टैंड लेने के लिए, वो दूसरों के बराबरी में आने के लिए, देखो वो बहुत अच्छा सीए बन सकता था, है ना, वो बहुत अच्छा अकाउंटेंट बन सकता था, वो बहुत अच्छा वो मैथमेटिकल रीजनिंग और जो भी बिजनेस माइंड होता है वो रखता था, लेकिन क्योंकि उसे मेडिकल लाइन में घुसा दिया गया तो अपने कॉम्पिटिटर से अच्छा बनने के लिए, दूसरों के साथ कुछ औकात रखने के लिए कि यार दस लोगों के सामने खड़ा हो तो मार्क्स ऐसे तो लगे कि पेरेंट्स बेइज्जती ना करे। अब इसमें वो अपना हंड्रेड एंड टेन परसेंट दे रहा है और इस वजह से वो बर्नआउट फील कर रहा है। तो Depression क्या है? जिम कैरी ने एक बार बोला था, जिम कैरी का नाम जानते हो, मास्क वास्क मूवी में था, बड़ा अच्छे फेशियल एक्सप्रेशन देता है, मजाकिया कॉमेडियन है। उसने एक बार बोला था कि depression is something that your body is trying to tell you कि इट हैज़ हैड इनफ, बहुत हो गया। अब मैं ये नहीं कहूँगा कि ये गलत डेफिनेशन है, सही डेफिनेशन, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि Depression एंड बर्नआउट बहुत क्लोजली रिलेटेड है। मैंने बहुत सारे बच्चों से बात की और वो ये कहते हैं भैया नीट की प्रिपरेशन में खासकर ड्रॉप ईयर में हम बर्नआउट फील करने लगते हैं, हमें लगता है हम कितना भी काम करें हम आगे नहीं निकल रहे, हम कितने भी हाथ मारे इस गड्ढे से बाहर नहीं जा पा रहे, हमें बर्नआउट आ गया, सैचुरेशन पॉइंट आ चुका है। अब सही बात है, सैचुरेशन पॉइंट आ भी जाता है, और ऐसा क्यों आता है? एक तो मेंटली होता है। देखो 15 से 24 साल की उम्र ऐसी होती है कि लोगों को लगता है बच्चे, बच्चों को बहुत ज़्यादा गाइड करने की ज़रूरत है। मुझे लग, मुझे नहीं लगता वो सीरियस है अपने फ्यूचर के लिए, लेकिन ये गलत बात है। मैं ऐसा मानता हूँ कि जो सेंसिबल बच्चे हैं, जो सही में अच्छे बच्चे हैं, वो इस समय अपने फ्यूचर के बारे में सोचते हैं। चलो 15 टू 18 साल की उम्र में भले ही ना सोच रहे हो, लेकिन 18 टू 24 साल की उम्र में वो डेफिनेटली सोचते हैं। They are technically adults and they are caring and they are they are literally serious for their future. तो उस समय उनके माइंड में क्या चल रहा होता है, उनके माइंड में एक सक्सेसफुल लाइफ बनाने की ख्वाब चल रहे होते हैं। फिर जब बाहर के लोग उन्हें बोलते हैं कि नहीं तेरी कुछ औकात नहीं है, तू नहीं कर सकता ये चीज़, यू डोंट डिजर्व दिस, तो क्या होता है, कहीं ना कहीं उनकी इनसिक्योरिटी ट्रिगर हो जाती है कि व्हाट इफ आई फेल.
एंड मैंने ये नोटिस किया है कि फैमिली मेम्बर्स ही सही, दोस्त भी, ये लोग क्या करते हैं कभी कभार सुनाते हुए या कभी कभार अगर बच्चा परफॉर्मेंस में पीछे रह जाता है तो इस समय में वो कुछ ऐसे वर्ड्स बोल देते हैं जो बच्चे को चुभ जाते हैं कि तेरी औकात क्या है, कि I don't think you can do this, you don't deserve this, तू नहीं कर पाएगा। अब क्या होता है, बच्चा ऑलरेडी सोच के बैठा है मन में कि यार I have to do this, लेकिन अगर नहीं हुआ तो क्या होगा, और वो अगर नहीं होने की इनसिक्योरिटी उसे रात रात भर सोने नहीं देती। मुझे कैसे पता है, मैं ड्रॉपर रह चुका हूँ, मुझे एग्जैक्टली पता है कि क्या मन में चलता है यार। रात को सारे दिन काम करो, रात को सोने बैठो तो लगता है यार अगर नहीं हुआ तो क्या होगा, फिर सारी रात सो नहीं पाते, अगले दिन सुबह फिर वही करो। फिजिकली एग्जॉशन होता है, मेंटली एग्जॉशन होता है और थक जाते हो ज़िंदगी से। एक ऐसा समय आ जाता है जब ये सारी मेंटली पैदा होने वाली चीज़ें आपकी लाइफ को इफेक्ट करने लग जाती है। आप कट ऑफ होने लग जाते हो लोगों से, आपको नहीं मन करता इंटरैक्ट करने का, आपको नहीं मन करता लोगों को समझाने का कि आपके मन में क्या चल रहा है, क्योंकि कोई अंडरस्टैंड ही नहीं कर पाएगा आपको। देखो, बीइंग डिप्रेस्ड इज समथिंग जो, जो बहुत डायमेंशनल है, मतलब इसको एक तरीके से नहीं देख सकते। अब मैं ये नहीं कह सकता कि कोई दुखी है तो वो डिप्रेस्ड है। लोग कहते हैं कि हम दुखी हैं, हम डिप्रेस्ड हैं, एक ही चीज़ है, ऐसा नहीं है। और कई बार लोग जो बहुत खुश दिखते हैं ना, वो भी डिप्रेस्ड होते हैं। वो एक, वो एक, वो एक टेम्पररी अरेंजमेंट लगा के बैठे हैं कि दूसरों के सामने खुश दिखना है, डिफेंस मैकेनिज्म का या कुछ भी कहो। जॉर्डन, जॉर्डन बी पीटरसन ने भी इस पे काफ़ी बातें करी, लेकिन पीठ पीछे वो दुखी होते हैं। और ऐसा क्यों है? क्योंकि उनके, उनके जो ड्रीम्स हैं, जिनके लोग बहुत काम कर रहे हैं, वो सक्सेसफुल नहीं हो पा रहे हैं। और ऐसा क्यों नहीं हो पा रहे? क्योंकि लोग उन्हें सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। ये भी बहुत होता है। ऐसा देखा गया स्टडीज़ में कि डिप्रेस्ड लोगों को अगर एक भी, एक भी सपोर्टिंग पर्सन मिल जाए जो उन पे ट्रूली सपोर्ट करे, तो ईजिली वो इस चीज़ से बाहर आ सकते हैं। लेकिन उन्हें यही नहीं मिलता है, उन्हें सपोर्ट ही नहीं मिलता, उन्हें एक्सटर्नल वैलिडेशन नहीं मिलती, उन्हें कोई एक पर्सन नहीं मिलता जो उन्हें बोल सके कि yes I trust in you, I am proud in you and I believe in you. तो क्योंकि उन्हें कुछ नहीं मिलता तो वो हार मानने लग जाते हैं। देखो, इन सब चीज़ों से बचने के बाद एंड में हम किस पॉइंट पे आ रहे हैं? हम इसी पॉइंट पे आ रहे हैं कि दूसरे आप पे विश्वास नहीं करेंगे, दूसरे आप पे भरोसा नहीं करेंगे। लाइफ के टफेस्ट मोमेंट्स में आप अकेले होते हो। तो मैं चाहूँगा कि अभी से अपने आप को ट्रेन करो ना। Why do you need external validation? तुम्हें दूसरों की क्यों, क्यों तुम्हें दूसरों से सुनना है कि हाँ तू कर सकता है, आई बिलीव इन यू, तू करेगा, तू फोड़ेगा? कोई ज़रूरत नहीं है। तुमने अकेले सपने देखे थे ना, अकेले कमरे में बैठ के रो रहे थे, अकेले तुम्हें, तुम्हें डेड एंड दिख रहा था। एक ना एक समय आता है यार, अगर तुम वीडियो देख रहे हो ये तो I know कि तुम्हारे लाइफ में एक ना एक पॉइंट आया ही होगा जब तुम, तुम्हें लग रहा होगा कि मैं कहाँ हूँ, है ना, कि मैं कितना भी हाथ पाँव मार लूँ मैं यहाँ से बाहर नहीं जा पा रहा हूँ, तुम्हें रास्ता नहीं दिख पा रहा है। और फिर अगर तुम्हारे मन में तुम पूछना अपने आप से, इंट्रोस्पेक्ट करना कि इन सब इन सब नेगेटिव जो भी तुम्हारे सर्कमस्टेंसेज हैं, इनसे बाहर निकल के देखना कि तुम्हारा एक सपना तो था ना, तुम्हारा एक ड्रीम था, तुम्हें कुछ बनना था। अब चाहे वो मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए aiims Delhi हो या जेई वालों के लिए आईआईटी हो या कुछ भी हो, एकेडमिक ड्रीम्स के अलावा तुम्हारे लाइफ के ड्रीम्स थे कि मुझे ये खोलना है, मुझे ये बनना है, मुझे बिजनेसमैन बनना है, जो भी करना है, तुम सोचो उसके बारे में और याद रखो कि वो ड्रीम तुमने अकेले देखा था। तो जो ड्रीम तुम अकेले देखने के काबिल हो, उस ड्रीम पे तुम अकेले काम करने के भी काबिल हो। मैं नहीं जानता कि क्यों लोग गिव अप कर देते हैं, लेकिन मैं ये जरूर जानता हूं कि उनके गिव अप करने के पीछे बाहर के, उनके साथ के लोगों का बहुत बड़ा हाथ होता है। कोई भी पर्सन अपने ड्रीम पे गिव अप क्यों करना चाहेगा खुद से, लेकिन एक पर्सन अपने ड्रीम पे गिव अप ज़रूर कर देता है जब उसे रिपीटेडली ये बोला जाए कि you are unable to do it, कि तुम इसे नहीं कर सकते हो। कट ऑफ कर दो उन लोगों को, हटाओ। मुझे नहीं फ़र्क पड़ता कितने क्लोज दोस्त हैं या कितने प्यार करते हो तुम उन लोगों से, लेकिन अगर वो कहते हैं कि तुम नहीं कर सकते हो कोई चीज़ जो तुम तुम्हें लगता है you were born to do, तो हटाओ उन्हें। They have no right to say that to you. देखो, लॉ ऑफ अट्रैक्शन ये कहता है कि जो तुम सोचते हो तुम वैसा बनने लग जाते हो। कॉनर मैग्रेगर जैसे लोग ऐसा बहुत कहते थे। कॉनर मैग्रेगर का नाम सुना है, एमएमए फाइटर है बहुत तगड़ा। उसने कहा था कि यार लॉ ऑफ अट्रैक्शन ये होता है कि if you can see it here and you have the courage to say it out loud in front of people, then that thing will happen. Visualize करो और वो चीज़ होने लगेगी। तो क्यों नहीं विजुअलाइज कर रहे हो, क्यों हार मान जा रहे हो? अब मैं ये नहीं कह रहा कि तुम्हें हर, फिर वो तुम कहोगे भैया अभी तो आपने कहा था कि आ, क्या कहा था कि हर कोई एक चीज़ में पुश थ्रू नहीं कर सकता, जैसे आपने अपने दोस्त को बोला कि यार कूद, तू तैर सकता है, तू तैर सकता हो, नहीं तैर पाया। मैं वो नहीं कह रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ कि तुम जो ड्रीम देख रहे हो, तुमने वो ड्रीम इसलिए देखा होगा क्योंकि तुम्हें पता है तुम वो चीज़ कर सकते हो, और जब तुम्हें पता है तुम वो चीज़ कर सकते हो तो तब तुम्हें अपने आप को पुश करना है। तुम्हें उन चीज़ों पे अपने आप को ज़्यादा जरूरत से ज़्यादा पुश नहीं करना जो तुम नहीं कर सकते और दुनिया तुम्हारे ऊपर थोपना चाह रही है। तुम समझ पा रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? अब सपोज तुम बहुत अच्छे बिजनेसमैन बन सकते हो, बिजनेस टाइकून बन सकते हो, मल्टी मिलियनर, बिलियनर बन सकते हो, और तुम्हारे घर परिवार वाले चाह रहे हैं तुम डॉक्टर बनो। अब डॉक्टर की लाइफ में ये जान लो कि ऐसा नहीं होता कि डिग्री मिल जाए, MBBS डॉक्टर बन जाओ तो पैसा ही पैसा आ जाएगा। नहीं यार, MBBS डॉक्टर ना के बराबर कुछ नहीं कमाते, सिर्फ MBBS, और सिर्फ MBBS की तो सैचुरेशन आ गई है। मेडिकल प्रोफेशन में तुम्हें अगर आइडिया नहीं है तो मैं बता देता हूँ, बहुत ज़्यादा stress, Depression, anxiety है। ऐसा इसलिए क्योंकि उनको बहुत बहुत ज़्यादा टफ वर्किंग आवर्स होते हैं, ड्रास्टिक कंडीशंस होती है। तुम सोचो एक क्रिटिकल पेशेंट है जिसकी आपने ट्रीटमेंट करी एंड बाय चांस, भगवान ना करे लेकिन बाय चांस उसकी डेथ हो गई, तो उसके पेरेंट्स को या उसके फैमिली मेम्बर्स को आपको news पहुंचानी है, तो आप पे क्या मेंटली असर पड़ेगा?
तो कुछ लोग वो stress वाला एनवायरनमेंट नहीं झेल पाते हैं, कुछ लोग नहीं झेल सकते हैं यार। Some people are not made for that. And ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि उनमें कुछ कमी है, नहीं, ऐसा इसलिए क्योंकि वो सिंपैथेटिक है ना, वो सिम-, वो सिंपैथी ज़्यादा रखते हैं, एम्पैथी ज़्यादा रखते हैं, उन्हें दूसरों का दर्द अपना फील होता है अपने अंदर। तो ऐसे लोगों को बहुत जल्दी Depression भी हो जाता है क्योंकि उनसे नहीं सहा जाता दर्द। देखो कैसे बचा जाए Depression से, उसमें बहुत सारे आर्टिकल ब्लॉग वगैरह लिखे गए, लेकिन मैं तुम्हें कहना चाहूँगा कि <coughs> अपनी motivation का सोर्स एक्सटर्नल मत रखो। तुम अपनी डेडिकेशन, motivation, इंस्पिरेशन का सोर्स एक्सटर्नल मत रखो। तुम दूसरों पे ज़्यादा वो मत करो, दूसरों को अपना पिलर मत बनाओ जिस पे तुम बोझा लेके खड़े हो कि दूसरे बोलेंगे तू कर सकता है तभी तू कर पाएगा, दूसरे बोलेंगे तेरे अंदर जान है तभी तेरे अंदर जान आएगी, दूसरे कहेंगे तू ये कर तभी तू करेगा। नहीं, एक समय आएगा जब आपको अपने डिसीजन खुद लेने पड़ेंगे एंड अपनी सोर्स ऑफ पावर खुद बनना पड़ेगा। तो वो समय तुम अभी लाओ। दूसरी चीज़ मैं चाहता हूँ कि बहुत सारे रिसर्चेज में ये भी कहा गया है, बहुत सारे लोगों ने भी ये कहा है, अब मैं ये नहीं कह रहा मैं इसमें हंड्रेड परसेंट बिलीव करता हूँ, लेकिन ये कहा गया है कि being depressed is a choice, क्योंकि वो एक साइकिल चलती जाती है। बुरे ख्याल आते हैं, डिप्रेस्ड फील करते हो, डिप्रेस्ड फील करते हो, बुरे ख्याल आते हैं, बुरे ख्याल आते हैं, डिप्रेस्ड फील करते हो, डिप्रेस्ड फील करते हो, बुरे ख्याल आते हैं, साइकिल चलती रहती है। इस साइकिल को तोड़ो। नेगेटिविटी, नेगेटिव थॉट्स अपने माइंड से हराओ, हटाओ। एफर्मेटिव सेंटेंसेस बोलो। ऐसा नहीं बोलना कि मैं ये नहीं कर सकता, ऐसा पूछो कि मैं ये कैसे कर सकता हूँ। Look for solutions rather than obstacles. तो ये सब चीज़ें तुम ट्राई करो और डेफिनेटली ये वर्क करता है यार। ऐसा प्रवचन देने के या भाषण देने की बात नहीं है, सच में ये वर्क करता है। तुम भूल जाओ, तुम ये सब मत बोलो कि मैं ये नहीं कर सकता यार, मेरी औकात नहीं है, और दूसरों को देख के बोल रहे हैं यार ये तो बड़े लोग हैं, ये कर लेंगे। मुझे अच्छा नहीं लगता ऐसे लोग जो अपने आप को ही दूसरों के सामने नीचा दिखाते हैं। यार जब तुम ही अपने आप को रिस्पेक्ट नहीं करोगे, तुम ही अपने कैपेबिलिटीज़ का रिस्पेक्ट नहीं करोगे, तो दूसरे क्यों करेंगे, यूनिवर्स क्यों करेगा? कभी नहीं बोलना कि मैं नहीं कर सकता या ऐसा नहीं होगा वैसा नहीं होगा। सब कुछ होगा, सब कुछ तुम्हारे दायरे के अंदर है, सब कुछ तुम्हारी औकात के दायरे के अंदर है। हर चीज़ तुम एक्सेप्ट कर सकते हो और तुम कर सकते हो। तुम जिस फील्ड में घुसोगे उस फील्ड में एक्सेल कर सकते हो। बस वो फील्ड देख लेना ऐसी होनी चाहिए जिसमें तुम ट्रूली घुसना चाह रहे हो, बस दूसरों के लिए पुश नहीं कर रहे हो। जो काम तुम दूसरों के लिए करते हो वो काम तुम्हें बर्नआउट देगा। जो काम तुम खुद के लिए करते हो, मुझे ये करना है, वही काम तुम्हें आगे पुश करेगा। और फाइनली मैं चाहता हूँ कि सिर्फ बैठे मत रहो। जो बच्चे पढ़ते रहते हैं, जो बच्चे नीट का ड्रॉप ले रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, उनके अंदर ट्रेंड बन चुका है बारह से पंद्रह घंटे सिर्फ बैठ के पढ़ाई करना।
देखो, मैं चाहता हूँ फिजिकल वर्कआउट, मोमेंटम लाओ बॉडी में, घूमते रहो, हिलते रहो। तुम अगर बारह घंटे पढ़ रहे हो पढ़ो, I have no no excuse यार, बारह घंटे पढ़ना है, तुम मान के बैठे हो इससे कुछ होता है तो पढ़ो बारह घंटे, लेकिन उसके बाद मैं चाहता हूँ तुम दो घंटे वर्कआउट ज़रूर करो हर दिन। फिजिकल एक्टिविटी करोगे तो तुम्हारी बॉडी में ब्लड सर्कुलेट होगा, तुम्हारी बॉडी में डोपामाइन रिलीज होगा, हैप्पी हार्मोन जिसे कहते हैं, और तुम Depression से दूर रहोगे। देखो Depression एक बहुत बड़ी चीज़ है और मैं नहीं चाहता तुम में से कोई भी उसमें फंसे। उससे बाहर निकलना है और उससे बाहर तुम निकल सकते हो। That's it, thank you.